तो दोस्तों ये है Yamaha R15 V3 जो आप पहचान चुके होंगे और ये एक स्पेशल एडिशन है जो कि मॉन्स्टर एनर्जी है और फिलहाल ये बंद हो चुका है। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि ये BS4 variant है और मैं आपको बता दूं कि इस Bike का 1 ईयर कंप्लीट हो चुका है और मेरे साथ इस Bike से जुड़े हुए एक साल के एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर करने वाला हूं और कुछ चीज़ें जो मुझे Yamaha R15 V3 पर अच्छी नहीं लगी है उसके बारे में भी आपको कुछ जानकारी देने वाला हूँ और साथ ही आपको बताने वाला हूँ इस Bike से जुड़ी कुछ खास बातें जो मुझे एक साल के अंदर पता चली है, जो पहले पता नहीं थी, या फिर इसके साथ जो एक्सपीरियंस है वो मैं आपके सभी लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं, जिससे आपको एक बेहतरीन और एक हेल्पफुल जानकारी मिलेगी Yamaha R15 V3 BS4 variant से। और अगर आपको Yamaha R15 V3 के BS6 model पर भी अगर रिव्यू चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। देर ना करते हुए इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के लिए चैनल को Subscribe कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो दोस्तों हम सीधे स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आप सभी लोगों को इसके फ्रंट लुक से दिखाएं तो फ्रंट लुक Yamaha R15 V3 का कुछ इस प्रकार का लुक है जो फिलहाल भी इसी प्रकार का है। BS6 में कुछ खास चेंजेस किए गए हैं जो मैं BS6 bike को लाकर आप सभी लोगों को बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि इस Bike का कुल मिलाकर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको आगे से मिलेगा जो कि काफ़ी बेहतरीन और एक प्रीमियम स्पोर्ट Bike की तरह लुक दिया गया है। इस Bike पर आपको डबल ABS मिलता है, फ्रंट और बैक दोनों ही पर इसका Bike पर ABS मिलता है, जिससे ब्रेकिंग सिस्टम काफ़ी बेहतरीन हो जाता है। इस Bike का जो BHP है वो 19.1 BHP है। फिलहाल जो BS6 वाला Bike है उसकी BHP थोड़ी कम है, यानी कि उसकी पावर थोड़ी कम कर दी गई है। और कुछ खास चेंजेस जो किए गए हैं BS6 में वो मैं आपको BS6 के Bike पर बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप सभी लोगों को इसके फ्रंट से कुछ बातें बता दूं कि इसका जो हेडलाइट है वो काफ़ी बेहतरीन हेडलाइट है। जैसे कि जब आप इस Bike को ऑन करते हैं तो आपके की लगाने पर दो लाइट्स जलती है, उसके बाद आपके इंजन स्टार्ट करने पर दो लाइट जलती है और हाई बीम के लिए या फिर पासिंग लाइट के लिए दो और लाइट्स दी गई है। यानी कि कोई भी लाइट है आपके इंजन स्टार्ट करने पर या फिर आपके हाई बीम पर कोई लाइट बंद नहीं होती है, सभी लाइट्स जलती रहती है। इसके performance की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन performance है और एक बजट सेगमेंट पर एक स्पोर्ट Bike की अगर बात करें तो अगर आप इसके कंपैरिजन में RS 200 को लेते हैं या फिर KTM के 125 को लेते हैं जो इसी के प्राइस के आगे आसपास में है, तो उससे ये बहुत ही आसानी से बीट कर सकती है उस दोनों बाइक्स को। और अगर Break की बात करूँ तो Break भी बहुत ही अच्छी दी गई है। Break पर आपको यहाँ पर मिलती है ड्यूअल चैनल ABS जो कि काफ़ी बेहतरीन Break performance देती है। इस Bike पर आपको मिलती है 17 इंच के एलॉय व्हील जो आप यहाँ पर देख रहे हैं, दोनों ही आगे और पीछे दोनों ही में 17 इंच के टायर्स दिए गए हैं। फ्रंट पर आपको मिलता है 100/80 का 18 बाई 17 इंच का टायर जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर आप बैक की बात करें तो बैक पर आपको मिलता है 140 बाई 70 R17 inch के टायर्स मिलते हैं। यानी कि इस Bike का जो टायर्स है जो वो भी काफ़ी बेहतरीन है और एक स्पोर्ट Bike के मुताबिक ये बेहतरीन performance के साथ में एक बेहतरीन बजट पर आ जाती है। अगर हम इस Bike के mileage की बात करें तो Yamaha R15 V3 BS4 variant पर अगर आप चाहें तो हाईवे पर आप इसके साथ 45 तक का mileage निकाल सकते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन है। और मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि इससे मैं 45 का mileage निकाल लेता हूं। और अगर मैं लोकल सिटी पर बात करूं तो आपको 35 से 40 का mileage ये Bike काफ़ी आसानी से दे सकती है। और फिलहाल मैं इस Bike से सिटी पर 35 से 40 का mileage आसानी से निकाल भी लेता हूं। फिलहाल अगर मैं आप सभी लोगों को बताऊं तो इस Bike को मैंने अब तक लगभग 6000 किलोमीटर चला दिया है और एक साल के अंदर ज़्यादा तो नहीं चला है, लेकिन हाँ 6000 किलोमीटर ये Bike चल चुकी है। और 6000 किलोमीटर चलाने के अंतर्गत मुझे इस Bike पर कोई भी तरह का परेशानी नहीं मिली। जो मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ कि ये Bike जो है वो मैंने 5631 किलोमीटर चला दी है, यानी कि लगभग 6000 किलोमीटर ये Bike चल चुकी है, जिस पर मुझे कोई भी तरह का कोई भी परेशानी अब तक ये फेस करनी नहीं पड़ी है। अगर मैं इस Bike की बात करूं तो यह Bike एक अपने सेगमेंट का पर काफ़ी बेहतरीन Bike है। इस बजट पर आपको अदर Bike की अगर मैं बात करूं तो KTM का 125 मिलता है, जो इतना पावर जनरेट नहीं करता है। इसके अलावा अगर मैं इसी बजट की बात करूं तो या फिर इसी के performance के 150 के रेंज पर बात करूं तो आपको सुजुकी जिक्सर SF मिलता है या फिर सुजुकी जिक्सर मिलता है, जो इससे किसी भी तरह से कॉम्पीट नहीं कर सकता है। उसकी पावर काफ़ी कम दी गई है। कुछ चीज़ें मैं आप सभी लोगों को बता दूं कि जो इस Bike पर आप नहीं कर सकते हैं या फिर करते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी आ सकती है। जैसे कि अगर आप इस Bike को लेकर ऑफ रोडिंग वगैरह करते हो, अगर ऊबड़ खाबड़ वाले रास्ते पर चलाते हो तो आपको इस Bike पर काफ़ी ज़्यादा परेशानी आएगी, या फिर इसके हैंडल पर आपका हैंडल जो है वो थोड़ा ख़राब हो सकता है, इसका टी में कुछ फोल्ड आ सकती हैं जो मेरे Bike पर नहीं आई है। लेकिन एक और Yamaha R15 BS4 variant पर एक ये जो प्रॉब्लम है वो फेस करनी पड़ी है, जो ऑफ रोडिंग के कारण फेस करनी पड़ी है। और फिलहाल उसे ऑफ रोडिंग नहीं किया जाता है क्योंकि उस पर लगभग 1500 रुपये का खर्च करके उसके टी को चेंज किया गया है। हैंडल के टी को जो चेंज होता है वो अंदर से यहाँ से जो वो पूरी तरह से ख़त्म कर देता है और हैंडल आपका पूरा हिलने लगता है। यानी कि अगर आप इस Bike को लेकर ऑफ रोडिंग वगैरह करते हो तो आपके लिए ये बेहतरीन नहीं रहेगी। इस Bike पर आपको लगभग 12 लीटर का टैंक मिलता है, फ्यूल टैंक, जिस पर आपको लगभग 10 लीटर तक आप फ्यूल भरवा कर चला सकते हैं। इस Bike का अगर मैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो काफ़ी बेहतरीन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं।
और यहाँ पर आप सभी लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें दी जाती है। 2 ट्रिप मीटर दिए गए हैं आपके लिए, जो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, अपने हिसाब से कर सकते हैं कि आप अगर कहीं जा रहे हैं तो आप उसे यहाँ पर रीसेट भी कर सकते हैं एक ट्रिप मीटर को, और एक ट्रिप मीटर को आप रहने दे सकते हैं। यहाँ पर आपको टाइम वगैरह भी दिखती है और आपको 100 किलोमीटर पर कितने का mileage दे रही है, यानी कि कितने लीटर तेल खा रही है, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर 100 किलोमीटर पर आपका कितना तेल या फिर कितना का एवरेज गाड़ी चल रही है वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। काफ़ी बेहतरीन इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है। तो यह Bike अपने सेगमेंट पर एक बेस्ट स्पोर्ट Bike है और बेस्ट स्पोर्ट Bike होने के साथ साथ ये लोकल पर चलने के लिए बेहतरीन Bike है, यानी कि आप इससे लोकल पर भी चल सकते हैं, हाईवे पर भी चल सकते हैं और लोकल रेगुलर यूज के लिए ये Bike बिल्कुल बेस्ट Bike है। तो अगर आप इस Bike को लेना चाहते हैं, अगर BS4 variant आपको मिलता है तो मैं आपको बता दूं कि BS6 से काफ़ी बेहतरीन रहेगी BS4। और ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, इसके लिए आपको BS6 का वेरिएंट का जब मैं रिव्यू करूँगा तो उस वीडियो को आपको देखना होगा, तभी आपको पता चल पाएगा कि BS4 variant BS6 variant से काफ़ी बेहतरीन क्यों है। इसके अलावा अगर मैं इसकी सीट हाइट की बात करूँ तो अगर आपकी हाइट 5.5 फीट से अधिक है या फिर लगभग उतनी है तो आपके लिए यह Bike बिल्कुल परफेक्ट है। आपको ना ही जाम वगैरह में दिक्कत होगी या ना ही किसी कहीं और भी किसी रास्ते पर दिक्कत होगी। अगर हाइट आपकी 5 फीट या उससे कम है तो आपके लिए यह Bike थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट ज़रूर करेगी, क्योंकि यह Bike काफ़ी ज़्यादा वज़नदार है और काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, इसका हाइट भी थोड़ा ऊंचा है तो आपको थोड़े परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए अगर आपकी हाइट थोड़ी कम है तो यह Bike आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। बाकी इस Bike पर आपको कोई भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलने वाला है। अगर आप इसे नॉर्मली यूज करते हैं तो आपको mileage भी बढ़िया मिलेगा, performance भी बढ़िया मिलेगा और आपको एक स्पीड भी लिमिट बहुत ही अच्छी मिलेगी। ब्रेकिंग सिस्टम वगैरह सभी चीज़ें इसकी बहुत ही बेहतर है। तो I hope कि आप सभी लोगों को पूरी जानकारी मिल गई होगी Yamaha R15 V3 BS4 variant को लेकर। आपके कोई मन में कोई और कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। अगर आप सभी लोगों को यह खास वीडियो पसंद आया हो तो Like करना ना भूलें, Share करें और ऐसे ही खास वीडियो के लिए आप अपने चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो मिलता हूँ इसी प्रकार के एक और नई हेल्पफुल वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।